नमस्कार इन फिर दुश्ट्य वालीवूर्ड में दोस्तों फिर से एक बार आपका स्वागत है दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं क्रिश 4 से जुड़ी कुछ खास ख़बरों के बारे में दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं कि क्रिश का चांथा पार्ट आ रहा है क्रिश 4 तो दोस्तों इससी बीच क्रिश 4 को लेकर के बहुत बड़ी ख़बर सामने आ रही है रितिक रोशन को लेकर के दोस्तों जैसा कि क्रिश स्रीज के बारे में तो सभी चानते हैं कि फिल्म में डांस रूमास के साथ सब एक्सन सीज बड़ी पैमाने पर फिल्म आय गए थे रितिक रोशन का एक नया लुक फिल्म आया गार था ने अंदास में नजर आय थे जिसकी वज़े से फिल्म को बेहत पसंद किया गया था क्रिश 3 और क्रिश को दोस्तों बताना चाहूंगा कि क्रिश के सभी सिरीज को आज भी बेहत पसंद किया जाता है तो दोस्तों इसी बीच बात की ज़ए क्रिश 4 के बारे में क्रिश 4 में डीप्ई का बाद को लियू टोलमे नजर आएंगी और प्रेंख का चोप्रा नजर नहीं आएंगी फिल्मे तो दुस्तो बात कि जाए रितिक रोसन के बारे में तो दुस्तो खबरे हैं ka Ritik Roshan फिल्म में डबल रोल की भूमिका में नजर आएंगी जिहां दिस्तों ये बॉलीवुड में खबरे काफी 400 से फैल रहें कि क्रिश फोर में रुतिक रोशन डबल रोल की भूमिका में नजर आएंगे जबकि फिल्म में डांस रोमान के साथ साथ एक्सन सीज बड़ी पहमाने पर फिल्म आए जाएंगे और फिल्म की शूटिंग भारत के साथ बिदेसों में भी की चाहेगी तो दोस्तों आप हैं कि इतना एक्साइटेट फिल्म के लिए फिल्म के बार में आपकी क्या रहा है आपके क्या ओपीनियन है कमेंट बॉक्स में जाएं और चरूर बताएं तो दोस्तों यह थी कुछ खास खबरे जो कि क्रिश फोर को ले करके आ रहे थी तो दोस्तों बॉल्ली विट से जुड़िये सी तमाम खबरे जानने के लिए वीडियो को लाइक करें शेयर करें परें दोस्तों के साथ और कमेंट करें अगर कुछ क्याना चाते हैं क्रिश फोर के बारे में धन्यवाद